देखिए, अभी जो हमारे पास में ओपनिंग्स आया हुआ है ये कैंटीन सर्विस कंपनी है। जैसे कि आप लोग जानते हैं ये कंपनी जो है सीआरसीएल कंपनी है, ये जो है रिसेंस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है और ये कैंटीन सर्विसेज में काम क्या क्या होता है इसके बारे में थोड़ा सा मेन हाईलाइटेड पॉइंट दे देता हूँ। हाईलाइटेड पॉइंट ये है कि यहाँ पे समझिए आप, यहाँ पे कुक भी चाहिए, कुक का काम होता है, असिस्टेंट कुक का होता है, किचन हेल्पर का होता है, चपाती मेकर का होता है, एसटी वार्ड का होता है, मेस बॉय का होता है, पेंट्री बॉय का होता है, यूटिलिटी का होता है, सुपरवाइजर का होता है। ये सारे लोगों का यहाँ पे रिक्रूटमेंट होता है। दरअसल देखा जाए तो यहाँ पे सभी प्रकार के पोजीशंस के लिए हायरिंग किए जा रहे हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं तो यहाँ पे सुपरवाइजर्स, हेल्पर्स, असिस्टेंट, ये सारे लोगों का यहाँ पे हायरिंग से। और यहाँ पे मेक श्योर देखने वाली ये बात है कि स्किल्ड होने का अपॉर्चुनिटीज़ है। लोग कहते हैं कि जो क्लाउड किचन्स होता है इसमें एक्सपीरियंस लेकर के ही क्या करेंगे। मैं बताऊँ, एक जो सीनियर कुक होता है ना, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ मंथली कमाता है, उसको रहना भी फ्री मिलता है, खाना भी फ्री मिलता है। जो सीनियर कुक होता है जिसको सारे कुछ बनाने के नॉलेज होते हैं, तो आप कैसे कह सकते हो कि ये स्किल नहीं है? स्किल हर एक चीज़ है, एक छोटा से छोटा चीज़ स्किल्ड है और स्किल को आप लोग मल्टीपल तरीके से देख सकते हो, आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके सोच के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन इस कंपनी में भी ज्वाइन करने वाले बहुत सारे लोग हैं जो एटलीस्ट ज्वाइन करना चाहते हैं, वेट कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं बता दूं कि यहाँ पे जो हम आपके साथ में अपडेट्स वगैरह शेयर करने वाले हैं ये बिल्कुल फ्री जॉब है। इसमें कोई भी रजिस्ट्रेशन चार्ज या फिर किसी भी प्रकार का आपको कोई भी फीस वगैरह नहीं लगेगा। इसके लिए आप लोग को बिल्कुल निश्चिंत रहने की आवश्यकताएं हैं। जॉब्स बिल्कुल फ्री है, जॉब्स का कोई चार्ज नहीं, और यहाँ पर रहना खाना भी कंपनी के तरफ से आपको फ्री मिलता है। दरअसल ये होता है ना कि कैंटीन में आपका काम है तो कैंटीन में तो खाने का कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैंटीन में खाने का दिक्कत नहीं होता है, खाने का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता, रूम कंपनी प्रोवाइड करती है। लेकिन हाँ, एक बात तो यहाँ पे होता है कि पोस्ट वाइज सैलरी होते, लोग अब पच्चीस हज़ार सैलरी दे करके आए हैं, तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है क्योंकि यहाँ पे पोस्ट वाइज सैलरी डिक्लेरेशंस किए जाते हैं। आपने थंबनेल्स पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड देखा, मिलता है उतना, सीनियर कुक का सैलरी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ तक मैक्सिमम मिलता है। लेकिन यहाँ पे कहने का कॉन्सेप्ट ये है कि अगर आप पेंट्री बॉय का काम करना चाहते हैं, हेल्पर्स का काम करना चाहते हैं, तो उतना बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। आप लोग देखे हैं, बिल्कुल सही देखे, लेकिन पोस्ट वाइज मतलब क्या होता है कि अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग सैलरी निर्धारित किए जाते हैं। सो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये जो है रेसेंस प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। और इसके लिए हमने Amol Gaikwad सर का कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशंस भी डिस्क्रिप्शंस में मेंशंस किया है, ताकि आपको ज्वाइनिंग को लेकर के कोई भी दिक्कत ना हो, परेशानी ना हो, प्रॉब्लम्स ना हो और आप बहुत ही ईजी मेथड से कंपनी ज्वाइन कर सकते हैं। दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं होगी। तो यहाँ पे मैंने वैसे डेजिग्नेशंस बता दिया, पोस्ट वाइज बता दूँ तो कुक यहाँ पे पाँच लोग चाहिए पुणे लोकेशन में इस जॉब से, मतलब पुणे में रहना खाना फ्री सब कुछ है। तो कुक पाँच लोग चाहिए, असिस्टेंट कुक चाहिए छः लोग, किचन हेल्पर चाहिए दस लोग, चपाती मेकर चाहिए चार लोग, है स्टीवार्ड या मिस बॉय चाहिए अठारह लोग, पेंट्री बॉय चाहिए four candidate, utility male candidate चाहिए फोर कैंडिडेट, यानी कि आप लोग देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी है मैंने आपके साथ में शेयरिंग कर दिया है ऑलवेज। तो यहाँ पे देख सकते हैं रहना खाना सब कुछ आपको फ्री में मिलता है। इधर आप लोग को अगर काम करना है तो एटलीस्ट नौ से दस घंटे की काम होती है, लेकिन याद रखिए कि सभी प्रोफाइल के लिए अलग-अलग सैलरी आपको Amol Gaikwad सर से पूछना पड़ेगा। और Amol Gaikwad सर का नंबर जो भी है, कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, हमने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया है ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो, प्रॉब्लम्स ना हो और आप लोग इमीडिएटली से सर को ज्वाइन कर सकते हो, कॉल कर सकते हो और कंपनी ज्वाइन कर सकते हो। Thank you so much everybody for watching this videos.